यदि आप चाहते कि आपका सिलेक्शन हो जाए तो आपको इतने इतने पैसे देने पड़ेंगे या आप मुझे यहाँ आकर मिलिए। नमस्कार दोस्तों, मैं दिनेंद्र तोमर आप सभी का स्वागत करता हूँ MP online CSC business training के इस चैनल पे। इस चैनल के माध्यम से हम आपको एमपी ऑनलाइन और सीएससी से संबंधित जानकारी देते रहते हैं। तो यदि आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। आज बात करने वाले हैं gds की वैकेंसी से रिलेटेड। यहाँ पर दो सावधानियां या दो अलर्ट आप कह सकते हैं मैं आपको देने वाला हूं आज के वीडियो में। सबसे पहली जो अलर्ट है वो तो आपको अभी स्क्रीन पर दिखाई दे रही होगी। इसके अलावा एक और जानकारी जो gds का जो फॉर्म भर रहे हैं उन सभी के लिए बहुत आवश्यक है, वो इसके बाद में आपको देने वाला हूं। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। केवल दो इन्फॉर्मेशन और वो इन्फॉर्मेशन आप सभी के लिए बहुत जरूरी हो सकती है। पहली जानकारी तो ये कि यहाँ पर जैसे ही आप इसकी Official Website को ओपन करते हैं तब आपको यहाँ बैकग्राउंड में कुछ इस प्रकार का सावधान करके अलर्ट दिखाई देता है, जिसमें यह लिखा है कि भारतीय डाक सब्सिडी बोनस या सर्वेक्षणों के आधार पर पुरस्कार आदि की घोषणा करने जैसी गतिविधियों में शामिल नहीं है। Email, SMS, WhatsApp, Twitter, Instagram आदि के माध्यम से ऐसे संदेश प्राप्त करने वाले लोगों से अनुरोध अनुरोध किया जाता है कि ऐसे नकली व झूठे संदेशों पर विश्वास ना करें या उनका जवाब ना दें या कोई व्यक्तिगत विवरण साझा ना करें। तो यहाँ पर मुख्य रूप से जो इंडिया पोस्ट की वेबसाइट है इसके माध्यम से सीधी सीधी जानकारी दी गई है कि इनकी तरफ से किसी भी प्रकार का बोनस या किसी प्रकार का इनाम या किसी प्रकार का सर्वेक्षण के रूप में जो आम जनता है उनको ना तो एसएमएस किया जाता है ना किसी अन्य सोशल मीडिया माध्यमों के द्वारा उन तक जानकारी पहुंचाई जाती है। तो ये क्योंकि आज के समय में बहुत ये चीज़ें चल रही है कि भैया ये पोस्ट ऑफिस के माध्यम से आपके अकाउंट में साठ हज़ार रुपये क्रेडिट कर दिए गए हैं और आप इसको अगर पाना चाहते हैं इसको क्लियर करने के लिए नीचे दी गई लिंक पे क्लिक करें। ऐसे बहुत सारे फ्रॉड यहाँ पर अभी पोस्ट ऑफिस के माध्यम से नाम पे या एसबीआई बैंक के नाम पे, तो ये बहुत सारी चीज़ें ऐसी चल रही है। तो यहाँ पर ये जो अलर्ट जारी किया है इंडिया पोस्ट की Official Website पे है, इससे सावधान रहिएगा। किसी भी प्रकार से इस प्रकार के अगर मैसेज आपके पास आते हैं तो उसको आप आ, किसी भी प्रकार का रिप्लाई ना दें या अपनी जानकारी उनके साथ साझा बिल्कुल ना करें। साथ ही साथ जो सेकेंड चीज है वो ये है, जैसे कि आपको पता है gds के फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं, मतलब जो gramin dak sevak है उसकी भर्ती स्टार्ट हो गई है, ऑल ओवर इंडिया अभी यहाँ पर भर्ती स्टार्ट हो चुकी है। तो अब जब लोग फॉर्म भरेंगे तो यहाँ पर एक चीज और होने वाली है जो अब आने वाले समय में आप लोगों के साथ शायद हो सकता है, वो ये है कि आपको हो सकता है कॉल आए कि भाई मैं gds के इस डिपार्टमेंट की तरफ से बोल रहा हूं और आपका नाम लिस्ट में आ गया है और यदि आप चाहते कि आपका सिलेक्शन हो जाए तो आपको इतने इतने पैसे देने पड़ेंगे या आप मुझे यहाँ आकर मिलिए, मैं जा मैं आपका सिलेक्शन करवा दूंगा, मैं आपकी जॉब लगवा दूंगा। ये जो चीज़ है ना, ये बहुत जल्द आप लोगों के साथ होना स्टार्ट हो जाएगी, क्योंकि लास्ट जितने बार भी gds रिलेटेड जॉब आई है, ये एक कॉमन चीज़ है जो बहुत सारे लोगों के साथ हुई है। तो चूंकि ये तो फ्रॉड होते हैं, टोटली फ्रॉड होते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो चीज़ें होती हैं, आई I mean mean, जो सिलेक्शन प्रोसेस होता है gds का वो बिल्कुल क्लियर होता है। एक लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया भी था कि क्या प्रोसेस होता है इनका सिलेक्शन का, तो उसी प्रोसेस के आधार पर सिलेक्शन किया जाता है। किसी भी प्रकार से किसी व्यक्ति के द्वारा पैसे लेकर उनका सिलेक्शन नहीं किया जा सकता। तो अगर आपके पास भी इस प्रकार की कॉल आती है कि आपका सिलेक्शन करवाने के नाम पर वो आपसे पैसे मांगते हैं, तो आप इन सभी चीज़ों से सावधान रहिएगा ज़रूर। आशा करता हूँ आज के वीडियो के माध्यम से आपको जानकारी सही मिली होगी और आपको वीडियो पसंद आया होगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में।